Hello friends, welcome to my channel. Friends, आज हम बनाएंगे मुरमुरे के लड्डू, बहुत ही टेस्टी और यमी सा। आप घर पर कैसे बाज़ार से भी टेस्टी आप बना सकते हो। तो चलिए मुरमुरे के लड्डू बनाना स्टार्ट करते हैं। उससे पहले आपसे रिक्वेस्ट है फ्रेंड्स, मेरे चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, बगल में बेल आइकन की घंटी है उसे प्रेस करना नहीं भूलिएगा, जिससे कि हमारा नेक्स्ट वीडियो आपको तुरंत प्राप्त हो सके। तो फ्रेंड्स, आपको टिप्स और ट्रिक के साथ बताएंगे कि जिससे आप आसानी से ये मुरमुरे के लड्डू बहुत ही टेस्टी आप बना सकते हो घर पर, और एक बार बनाओगे तो बार बार बनाना चाहोगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। देखिए, हमने ये मूंगफली लिया है, तिल लिया है, देसी घी लिया है, लाई लिया है और ये जो है गुड़ लिया है। आप जो भी गुड़ यूज करना चाहते हैं कर सकते हैं। यहाँ पर हमने जो है कढ़ाई को गैस पर रख दिया है और तिल को इस पर भूनने के लिए रख दिया है। तो देखिए, तिल को आप भून जब भून भूनेंगे ना तो उसे बराबर आप चलाते रहिएगा, क्योंकि अगर आप चलाना छोड़ देंगे तो आपके तिल जो है जल जाएंगे। नीचे से बहुत ही ये कोमल होते हैं तो जल्दी ये जल जाते हैं। तो इसे फटाफट देखिए ये फूल जाते हैं, और जब फूल जाए, कलर चेंज होने लगे तो गैस के फ्लेम को बंद कर दीजिएगा। तो देखिए हमारा ये अच्छी तरीके से फूल चुका है और इसके इसका देखिए कलर भी देखिए कितना चेंज हो गया है। और ये जब गैस के फ्लेम को बंद करके ना दूसरे बर्तन में आप ट्रांसफ़र कर लीजिए, अगर कढ़ाई में रखेंगे तो जल जाएगा। इसके बाद मुरमुरे को भी हम थोड़ा सा ऐसे भून लेते हैं, क्योंकि मुरमुरा वैसे कुरकुरा तो रहता है, लेकिन अगेन आप दोबारा इसे कर देंगे ना तो ये पूरा परफेक्ट कुरकुरा रहेगा। और इसे अच्छी तरीके से आप जो है इसे भी भून लीजिए, चलाते रहिएगा, नहीं तो नीचे से ये भी जलने का डर रहता है। तो देखिए जब इसे आप भुने ना तो मीडियम फ्लेम कर दीजिएगा। और फ्रेंड्स ये बहुत ही यमी सा बनता है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। देखिए इसको अब हम भुनने के बाद ये ना दूसरे बर्तन में इसको भी हम ट्रांसफ़र कर लेंगे। तो देखिए हमने यहाँ पर दो बड़े चम्मच जो है देसी घी ये यूज किया है। और ये जब मेल्ट हो जाए ना तो इसमें हम गुड़ को ऐड करेंगे। तो गुड़ देखिए यहाँ पर हमने तकरीबन 300 से लेके साढ़े तीन सौ ग्राम हमने गुड़ को लिया है। बारीक बारीक इसे कट कर लीजिएगा और इसे देखिए इसमें मेल्ट होने के लिए डाल दीजिएगा। अगर आप चाहें ना थोड़ा सा इसमें पानी को यूज कीजिएगा। यहाँ पर हमने जो है थोड़े से पानी को ऐड किया है। देखिए जब आप गुड़ डालें ना तो मीडियम फ्लेम पर ही डालिएगा, क्योंकि अगर जब तक मेल्ट ये होगा आप इसे और भी बारीक कट कर सकते हैं। देखिए हमने ये थोड़ा सा पानी दो बड़े चम्मच लिया हुआ था, इसको हमने ऐड कर दिया है। अब इसको हम अच्छी तरीके से मिक्स करके इसे चला देंगे। दो से तीन मिनट लगता है इसे मेल्ट होने में, तो इसे हम ढक देंगे ऐसे और ये दो मिनट में अच्छी तरीके से ये मेल्ट हो जाएगा। तो फ्रेंड्स, आपसे रिक्वेस्ट है कि मेरे चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बगल में बेल आइकन की घंटी उसे प्रेस करना नहीं भूलिएगा। तो देखिए ये गुड़ हमारा अच्छी तरीके से मेल्ट हो चुका है और एक से दो मिनट हमने पकाया है। अब इसे हम पानी में इस तरीके से थोड़ा सा डाल करके ऐसे देख लेंगे कि हमारा अगर ये पानी में अच्छी तरीके से मिक्स हो जाए ना तो समझ लीजिए अभी आपका गुड़ अच्छी तरीके से तैयार नहीं हुआ। देखिए ये पानी में एक जगह ऐसे बन जा रहा है। जब गुड़ बंधने लगे ना तो समझ लीजिए कि आपका गुड़ एकदम परफेक्ट रेशियो इसका तैयार है। तो फ्रेंड चलिए इसमें अब हम गैस के फ्लेम को बंद कर देते हैं। अब यहाँ पर हम देखिए क्या करेंगे, तिल को ऐड करेंगे। जो सफ़ेद तिल हमने भुना हुआ था उसको ऐड करेंगे, थोड़ा इस इसमें तिल ऐड कर देंगे। और देखिए फिर इसमें हम क्या करेंगे, मूंगफली के दाने, इसमें हम मूंगफली के दाने ऐड कर देते हैं। और इसके बाद इसमें हम जो है मुरमुरे को ऐड करेंगे। देखिए आप इसमें चाहे तो सोंठ भी डाल सकते हैं, ठंडी का मौसम है। अगर आप, हम इसलिए नहीं डाले हैं कि आप चाहे तो गर्मियों में भी इस तरीके से मुरमुरे बनाकर आप खा सकते हैं मुरमुरे के लड्डू। तो देखिए इसमें हम लाई को हमने डाल दिया है और सभी सामग्री डालने के बाद इसे अच्छी तरीके से हम मिक्स करेंगे। आप चाहें तो कढ़ाई में मिक्स कीजिए या सेकेंड बर्तन में आप ट्रांसफ़र करके इसे ऐसे मिला लीजिए। और मिलाने के बाद इसे मिक्स कर लीजिए। मिक्स करने के बाद देखिए फ्रेंड्स अच्छी तरीके से हमारा ये मिक्स हो चुका है। अब हम क्या करेंगे ना, इसके लड्डू बनाएंगे। देखिए जब ये नॉर्मल गरम रहते हैं ना तो फटाफट आपको लड्डू बना लेने हैं। तो हाथ में आप ऑयल ले लीजिए या थोड़ा सा पानी लगा लीजिए। इसके बाद लड्डू को आप इस तरीके से बनाना स्टार्ट कीजिए। तो देखिए इस तरीके से हम लड्डू को आप जो भी साइज़ देना चाहें, छोटा बड़ा मीडियम, जो भी साइज़ आप बनाना चाहते हैं आप उस साइज़ के इस लड्डू को बना सकते हैं। तो इस तरीके से फ्रेंड देखिए ये सारे लड्डू आप तैयार कर लीजिए, फटाफट बन जाते हैं। बहुत ही टेस्टी और बहुत ही यमी हेल्दी सा, मार्केट से भी अच्छा होता है। इसमें आप चाहें तो काजू वगैरह भी पीस करके थोड़ा सा डाल सकते हैं और आप इस तरीके से नॉर्मल भी बना सकते हैं। तो फ्रेंड्स ये मुरमुरे देखिए फटाफट बन करके तैयार हो गए हैं। तो अगर हमारी ये रेसिपी आपको अच्छी लगी ना तो वीडियो को लाइक शेयर चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। मिलते हैं नेक्स्ट रेसिपी के साथ नेक्स्ट वीडियो में। Thank you, bye bye. और हमारा जो है सेकेंड वीडियो जो हमने मुरमुरे के चिक्की बनाए हैं उसका लिंक हमने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दिया, उसको भी देखिएगा। Thank you, bye bye.